इस वीडियो में हम exercise 19.3 के कुछ questions करेंगे 11 सर एका 21 तक वर 20 तक जिसके अंदर trapezoidal rule use लगा है ठीक है और वो किस के लिए 4 sub intervals के लिए that means n is equal to 4 उसका formula है आपको definite integral दिया होगा और आप से कहेंगे कि इसको approximate करें तो हमने यह वाला formula use करना है किस चीज़ का trapezoidal का इसमें b आपके पास given होगा a आपके पास given होगा and उसने आप मुड़ी बता जिया कि 4 है ठीक है हमें x not find करना है और f of x not x1 और f of x1 x2 f of x2 x3 f of x3 और x4 f of x4 ठीक है उसके लिए f of x पी आपको given होगा question की तरफ चलते है ठीक है 1 से लेकर 5 x minus 2 given that means कि आपके पास f of x क्या है 2 x 5 x minus 2 a की वे लिए 1 b की वे लिए 5 n is already given तो सबसे पहले हमने क्या करना है delta x find करना है 5 जो क्या होता है delta x is always b minus a divided by n तो that is 5 minus 1 divided by 4 4 by 4 is 1 इसका मनूल है हर interval का जो length होगा वो कितना होगा 1 होगा ठीक है अब interval start कहां से हो रहा है 1 से start हो रहा है ठीक है और कितने sub intervals बनने चार तो 1 से start हो रहा है 1 के साथ 1 add करेंगे तो next की आए अगर 2 2 के साथ 1 add करेंगे तो 3 3 के साथ 1 add कर देते हैं तो 4 4 के साथ 1 add करते हैं तो हमारे पास 5 तो मैं 1 से लेकर 5 का 4 sub intervals बना दिये ठीक है अब x1 की value क्या होगी we start from x0 हम left end point से start करते हैं तो क्या है 1 है अब उसको x0 के देते हैं x0 हमारे पास क्या है 1 है अब 1 के साथ 1 add कर दें तो हमारे पास बन जाएगा x2 2 के साथ 1 add कर दे, 2 बन जाएगा x2, 3 के साथ 1 add कर दे, 2 बन जाएगा x3, और 4 के साथ 1 add कर दे, तो हमारे पास x4 बन जाएगा, इसका मलब हमने 5 points की इपर values निकालनी है, function की, तो हमने x0 की उपर function के अंदर, उसी function में, x की जगा पे हमने क्या करना है, इस x की जगा पे 1 put करेंगे, यह f of x0 की value आजाएगी, x1 put कर दिया, function में 8 value आगई, इसी तरह 3 put कर दिया x की जगा पे, simplify किया तो यह answer आगया, अब x3 put किया, which is 4, x की जगा पे, answer किया गया, 18, और इसी तरह 5 put किया तो 23, अब according to formula, it says f of x0 plus 2 times f of x1 plus 2 times f of x2, फिर 2 times f of x3 और आखर में x4 के साथ, f of x4 के साथ कुछ भी multiplication नहीं हो रही है, 2 की, तो वाकी 3 के साथ 2 है, इसके साथ नहीं है, तो starting वाला है, अब formula में एक और भी चीज़ यह है, b minus a divided by 2n, तो b की वालियों मैं पता है, 5 है, a is 1, 2 as it is, और n हमें पता है, 4 है, अब हमने, यहाँ पे f of x0 की वालियो, 2 times f of x1, 2 times f of x2, 2 times f of x3, और x4 लिख दिया, अब इन सब को add कर दे, यहां से हमारे पास power by 8 आजाएगा, simplify हो के 1 over 2 आजाएगा, इनको add करके 2 से divide करें, तो हमारे पास अंसर आपे 52, next part में उसमें कहा हो है, कि आप इसको integrate करें simple, अब 5x है, तो 5 is a constant, बाहर डील हो रहा है, x पर जोब integrate करके power rule से, इसका power क्या है, अभी 1 है, तो power में हम 1 add कर देते हैं, और इसी number से divide कर देते हैं, और limit 1 से 5 है, फिर minus 2 अपनी जखा पर आगे है, minus 2, इसके integration क्या होगी, 2x और limit 1 से 5 है, तो यह हम ऐसे, अगर, इसमें से हम 5 by 2 बाहर निकाल लें, इस x square में एक दब हम 5 put करते हैं, इपर minus 3, यह lower limit put कर देते हैं, 1 उसका square, इसमें से minus 2 बाहर निकाल लें, अब x एक दब हम 5 put करते हैं, इपर minus 1 put कर देते हैं, और इसको simplify कर दे, solve कर दे, आपके पास answer क्या आता है, वो भी 52 आ रहा है, तो error इसमें क्या होगा, exact 552 है, estimated 552 है, दोनों को minus करें तो answer, error इसमें 0 आता है, that means कि वो हमें exact value दे रहा है, क्या central में, 2 से लेकर 6 तक है, और function भी उसी कराता है, 20 minus 4x, यह हमारे पास function है, a हमारे पास c है, b हमारे पास 6 है, n is 4 always, delta x हमने निकाल लिए, तो वो क्या गया 1, इसमें भी, 1-1 की gap से, जो interval की gap हो क्या है, interval का gap जहा है, वो 1 है, तो x0, हमें कहां से start करें, 2 से, x0 2 होगा, 2 के साथ 1 head करेंगे, तो x1 बन जाएगा, 3 के साथ 1 head करेंगे, तो x2 बन जाएगा, 4 के साथ 1 करेंगे, तो x3, और 5 के साथ 1 करेंगे, तो x4, अभी सारी वीडि़ीज हमने, इस function के अंदर, x की जागे पर put कर देनी है, यहां पर आपका नजर आ रही है, 2 put किया, solve किया, तो total आ गया, 3 put किया, solve किया, 8, 4 put किया, इसको solve किया, 4, 5 put किया, solve किया तो, answer 0, और जब 6 किया, तो हाँसे answer minus 4 आ गया, अब पर मुल्य मैं अगें, b minus a, b is 6, a is 2, 2 times n, n is 4, यह value 2 times 8, 2 times 4, 2 times 0, or minus 4 as it is, तो simplify किया, तो answer किया आ गया, 16, अब इसी पाड भी में इसका मैं इंटेग्रेट करने, simple, यह अगें 20 की integration किया होगी, 20x, limit 2 to 6, minus 4 बाइर निकाल देपे, x की integration किया होगी, x square by 2, और limit 2 to 6, यह varies है, इसमें put कर गया, x की जग़़ए पे, यह x square की जग़़ए पे, और simplify करें, इसका मतलब है, a आपके फास 1 है, b आपके फास 3 है, n is 4, delta x निकालते हैं, तो बन जाता है, 0.5, इसका मतलब है, 1 से लेकर, 1 से लेकर 3 को, हमने 4 intervals में, divide करना है, ठीक है, अब 1 के साथ, 0.5 एड़ करेंगे, हमारे पास x naught के होगा, जहां से हम start करें, 1, x1 के होगा, उसके साथ 0.5 एड़ कर दो, इसी तरह x2 के होगा, इसके साथ 0.5 एड़ कर दो, इसके साथ 0.5 एड़ करोगे तरही, इसके साथ 0.5 एड़ कर देए, तो यह answer आते हैं, हमारे पास सारे x1, x2, x3, x4, आगे, इसको अब इस वाले function में, तो हमारा ये वाला function है, इसमें आप x के जगा पर 1 put कर दें, solve कर दें, 1.5 put कर दें, solve कर दें, 2 put करके solve कर दें, 2.5 put करके solve कर दें, और 3 put करके solve कर दें, अब और और मुले में वही b minus a divided by 2n, सारी value हमें पता है, हमने put कर दें, ये function as it is आएगा value, इसको 2 times करेंगे, इसको भी 2 times करेंगे, इसको भी 2 times करेंगे, इसको भी 2 times, और ये वाला as it is आएगा, according to the formula, अब इसको add कर दें, तो अंसर कहते है 31, इसी चीज़ को हमने integration भी इसकी भी करनी है, तो 4 constant deal हो का भाहर आ गया x square के integration के आओ किए, और मैं वन add करके के हैं, और इसी number से divide कर दें, तो इपन जेगा x3 by 3, limit 1 से 3, x की integration के आओ किए x square by 2, from 1 to 3, 4 by 3 बाहर निकाल दे, x में, x की जगा पे 3 put करेंगे, और minus 1 put करेंगे, इसी तरह इसमें, एक दफा 3 put करेंगे, तो minus 1 put कर देंगे, इसको simplify कर दे तो the answer gives you 30.67, तो इसको इसे भी लिख सकते हैं, अभी exact है, और यह approximated है, 31 is approximated के, exact में से 31 निकाल दे, तो answer क्या रहा है, minus 0.33, minus का मतलब है कि exact value क्या है, छोटी है इसके साथ, original value छोटी है, और जो हमने estimate की यह वो value क्या है, बड़ी है, so that means इसको रखें, over estimated value, by a factor of, इसको इसे बड़ी है, 0.33, इसको इसे बड़ी है, 0.33, ज़ी है 1 by 3, 15-th question, इसे ब़ी है, is there a function different है, in terms of exponential है, so A is 0, B is 4, N is 4, delta हम इसे अगाप्नावे वह इसमें भी 1 ही आ रहा है, तो पहला x0 क्या होगा, 0, x1 में 1 add कर दें तो 1 आ जाएगा, x1 में 1 add करेंगे तो x22 आ जाएगा, 2 में 1 add करेंगे तो x3 3 आ जाएगा, और x4, 4 आ जाएगा, वही values हमने 0, exponential के अंदर put कर दी, value निकाल दी, 1 put कर दिया, सारी values निकाली भी है, अब यही values हमने formula के अंदर substitute करने है, b minus a reward by 2 times n, यहको यह वाली values है, this function की value, फिर 2 times this, 2 times this, 2 times this, 2 times this, or a as it is, इनको add के simplify के answer आगे है, अब हमने simple integration करने है, तो exponential की integration होई आती है, 2 is a constant, यहाँ पे लिग दिया, as it is, तो exponential e to the power x की integration भी e to the power x होटी है, limit 0 to 4, तो simplify के answer यहाँ आगे, अब यह exact है, और यह approximation है, exact में से approximation निकाल दी, तो answer है अगे, इसका मतलब है, again exact value छोटी है, approximation बड़ी है, तो इसलिए हम इसको करते है, over estimated by यह जो factorial पैबो, इसका negative sign इसके साथ नहीं रिखते है, अगर यह positive आ जाता, तो इसलिए हम इसको करते है, underestimation, underestimation का मतलब है, underestimated का मतलब है, exact value बड़ी है, approximated value से.